साथियों नमस्कार, मैं हूँ नीरज पटेल और आप देख रहे हैं National Janmat. सबका साथ यानी कि सबका वोट लेकर के ये सरकारें कुछ तथाकथित ताकतवर और प्रभुत्वशाली जातियों को और आगे बढ़ाने के लिए किस तरीके से काम करती हैं, इसका उदाहरण आप समय-समय पर देखते रहते हैं। ना कोई डिमांड थी, ना धरना प्रदर्शन था, ना सड़क पर उतरे थे, ना संघर्ष करने की जरूरत पड़ी, लेकिन आपने देखा कि सरकार को सवर्णों को आरक्षण देना था तो बहत्तर घंटे के अंदर आनन फानन में उनको आरक्षण दे दिया गया। लेकिन आपको हर मामले के लिए मांग करनी पड़ेगी। आपके अपने घर की किसी बेटी के साथ रेप हो जाए, छेड़छाड़ हो जाए, उसका मर्डर हो जाए, तो आपको सीबीआई इंक्वायरी के लिए मांग करनी पड़ेगी, हंगामा करना पड़ेगा, संघर्ष करना पड़ेगा और तो और अपने ऊपर मुकदमे भी दर्ज करवाने पड़ेंगे, तब कहीं जाकर के सरकार कुंभकर्णी नींद से जागेगी और कहेगी कि ठीक है, इस मामले की सीबीआई इंक्वायरी करवा ली जाए। और सीबीआई भी इतने धीमे गति से आगे बढ़ेगी कि आपको न्याय मिलेगा या नहीं मिलेगा ये भी आज कुछ दिन में टूटने लग जाएगी। लेकिन जब अपने लोगों को, यानी कि अपने गुलामों को, अपने चापलूसों को, अपने भक्तों को बचाना होता है, तो ये सरकारें कितने एक्टिव तरीके से काम करती हैं, इसका एक दूसरा उदाहरण नजर आया अर्णब गोस्वामी को बचाने के मामले को लेकर। टीआरपी फर्जीवाड़े में मुंबई पुलिस ने अर्णब गोस्वामी और उसकी चैनल के खिलाफ एफआईआर दर्ज करी। उस मामले में अभी तक छह लोग गिरफ्तार हो चुके हैं। उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर से भी एक व्यक्ति की गिरफ्तारी की गई। अचानक से एक व्यक्ति कमल शर्मा नाम के प्रकट होते हैं, वो एफआईआर दर्ज करवाते हैं लखनऊ के हजरतगंज थाने में। ना कोई डिमांड होती है, ना कोई हंगामा मचता है, ना ही कोई संघर्ष करता है। इसके बाद भी उत्तर प्रदेश पुलिस उस मामले को सीबीआई को सौंप देती है, इसलिए क्योंकि उसको खतरा था कि मुंबई पुलिस अगर जाँच करती है तो इस मामले में उनका करीबी, उनका प्रिय, उनका दुलारा और लाडला अर्णब गोस्वामी फंस सकता है। अपने लाडले को बचाने वाली बात डिजिटल मीडिया के तमाम सारे पत्रकारों को समझ में आ रही है, तो स्वाभाविक है कि उद्धव ठाकरे सरकार को भी समझ में आ रही होगी। यही वजह है कि उन्नीस सौ नवासी से सीबीआई को महाराष्ट्र सरकार द्वारा जो आम सहमति दी गई थी, मतलब कि सीबीआई को अगर किसी मामले की इंक्वायरी करनी है महाराष्ट्र से जुड़े हुए, तो उसको महाराष्ट्र सरकार की अनुमति की जरूरत नहीं थी। लेकिन उद्धव ठाकरे सरकार ने अब ये आम सहमति वापस ले ली है। मतलब अब अगर सीबीआई को महाराष्ट्र से जुड़े हुए किसी मामले में इंक्वायरी करनी है तो उसको महाराष्ट्र सरकार की अनुमति की जरूरत होगी। दरअसल सीबीआई दिल्ली विशेष पुलिस स्थापना अधिनियम 1946 के तहत काम करती है, जिसको यह अधिकार है कि केंद्र सरकार से जुड़े हुए कर्मचारियों, अधिकारियों, मंत्रालयों में तो वो जाँच कर सकती है, लेकिन अगर किसी भी राज्य में जाकर के जाँच करना है तो उसको राज्य सरकार की अनुमति की जरूरत होगी। हालाँकि ये आम सहमति पश्चिम बंगाल और राजस्थान पहले ही आम सहमति को वापस ले चुके हैं। अभी भी तमाम सारे राज्य ऐसे हैं जो केंद्र को यानी कि CBI को आम सहमति देता है कि वो उसके राज्य में बिना उसकी अनुमति के जांच कर सकता है। लेकिन जिस वर्तमान दौर में केंद्र सरकार का जो रवैया है उस पर लगातार आरोप लग रहे हैं, संवैधानिक ढांचे को कमजोर करने को लेकर CBI पर आरोप लग रहे हैं कि वो केंद्र सरकार का तोता बनकर रह गया है, तो ऐसे में तमाम सारे राज्य आगे भी ये कदम उठा सकते हैं। बहरहाल टीआरपी मामले में और सुशांत सिंह राजपूत के मामले में CBI के अनचाहे हस्तक्षेप के बाद उद्धव ठाकरे सरकार ने यह फैसला लिया है। सोचने की बात यह है कि कमल शर्मा, जिनको golden rabbit communication private limited का क्षेत्रीय निदेशक बताया जा रहा है, उन्होंने हजरतगंज थाने में जो एफआईआर दर्ज करवाई, उसमें भी खेल समझिए, पुलिस आयुक्त सुजीत पांडे के हवाले से जो एफआईआर रिपोर्ट सामने आई है उसमें शब्द पर गौर करिएगा, टीआरपी का फर्जीवाड़ा कर कुछ चैनलों की रेटिंग बढ़ाकर दिखाने और विज्ञापन प्रभावित करने का आरोप लगाया गया है। कुछ चैनलों की, चैनल का नाम नहीं है, जबकि मुंबई पुलिस जो जांच कर रही है उसमें स्पष्ट तौर पर रिपब्लिक टीवी समेत तमाम चैनलों के नाम घोषित किए गए हैं। छह लोगों की गिरफ्तारी भी हुई है। रिपब्लिक टीवी अपने खिलाफ दर्ज एफआईआर को लेकर के सुप्रीम कोर्ट जाती है, सुप्रीम कोर्ट उसकी याचिका खारिज कर देती है। हाई कोर्ट में उसके वकील हरीश साल्वे खड़े होकर के इस पूरे मामले की CBI इंक्वायरी की मांग कर रहे होते हैं। उसी बीच में अचानक से उत्तर प्रदेश की सरकार मेहरबान हो जाती है, कहती है कि इस मामले की इंक्वायरी CBI से करवाइए, जबकि एफआईआर में कमल शर्मा ने जो शब्द इस्तेमाल किए हैं, उन्होंने कहा कुछ अज्ञात लोगों द्वारा कुछ निश्चित चैनल और ब्रॉडकास्टिंग कंपनियां अज्ञात लोगों की सहायता से लोगों को खास चैनल अथवा कार्यक्रम देखने के लिए आर्थिक लाभ या अन्य लालच दिए जा रहे हैं ताकि उनकी रेटिंग बढ़ाई जा सके। अब इस मामले में CBI जो खेल कर सकती है वो ये कर सकती है कि चूंकि इस एफआईआर में किसी भी का भी नाम नहीं है, मतलब कि टीवी चैनलों से लेकर के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध तमाम सारे पत्रकार जो सरकारों से सवाल करते हैं उनको जांच के दायरे में लपेटा जा सकता है। जिस तरीके से National Janmat को दिल्ली पुलिस की साइबर सेल द्वारा नोटिस दे करके विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन के बनाए गए एक वीडियो पर सवाल खड़े करने के साथ ही उसको इंक्वायरी के लिए नोटिस भेजा जा रहा है। ऐसे ही जांच के लपेटे में, चूंकि ये एफआईआर में किसी का नाम नहीं है, तो इसके जांच के लपेटे में किसी को भी लपेटा जा सकता है। खैर, CBI अब कितना केंद्र सरकार के लिए तोते की तरह काम करती है, ये बात तो अब सुप्रीम कोर्ट भी कह चुकी है और पब्लिक डोमेन में भी आ चुकी है, इसलिए इस बात को कहने में कोई गुरेज नहीं होना चाहिए। समझने की बात यह है कि टीआरपी का आखिर खेल क्या है। दरअसल मुंबई की एक कंपनी है BARC, broadcasting audience research council.
बार्क द्वारा तमाम सारे घरों में, पूरे देश भर के मात्र तीस हजार घरों में मीटर लगाने का वो दावा करते हैं। उस मीटर के हिसाब से ये तय किया जाता है कि किस निश्चित समय पर कौन सी चैनल को उन घरों में देखा जा रहा था। उन तीस हजार घरों के मीटर के आधार पर यह तय कर लिया जाता है कि कौन से चैनलों को सबसे ज़्यादा देखा जा रहा था। उसी के आधार पर तमाम चैनलें बताती हैं कि मैं नंबर वन हूं, मैं नंबर टू हूं, मैं नंबर थ्री हूं। इस नंबर वन और नंबर टू के खेल के हिसाब से ही उनको विज्ञापन मिलते हैं। यानी कि पूरा खेल ये है कि विज्ञापनदाताओं को मिसलीड करने की कोशिश की गई है। जिन चैनलों को ज़्यादा नहीं देखा गया उनको पैसे दिलवा दिलवा करके ज़्यादा दिखवाने की कोशिश की गई थी। ये पूरा खेल था। इसलिए National Janmat आप तमाम सारे लोगों से आग्रह करता है कि आप लोग इस टीआरपी के खेल से बाहर रहिए। कुछ भी ऊट पटांग अगड़म बगड़म दिखा करके जो लोग अपनी टीआरपी बढ़ाने का दावा करते हैं वो आप लोगों को मुद्दों से दूर कर रहे हैं। आपके घर परिवार, रोजमर्रा की जिंदगी से जुड़े हुए, बच्चों के भविष्य से जुड़े हुए मुद्दों को धीरे-धीरे दरकिनार करके स्वास्थ्य, शिक्षा, रोजगार के जगह पर छद्म मुद्दे गढ़ दिए जा रहे हैं। इसलिए आप सब लोगों को मीडिया लिटरेसी यानी मीडिया साक्षरता की बहुत जरूरत है। देखते रहिए National Janmat, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।
तो अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और उस बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें जिससे जो मेरे न्यू वीडियो हैं वो आप।